Hello everyone, welcome to the Throttle Customs. तो अभी आप जो बाइक देख रहे हैं ये है honda shine. honda shine में एक प्रॉब्लम आ रही थी जिसमें कि ये बाइक स्टार्ट नहीं हो रही थी और चोक दबाने पे ये चोक भी नहीं ले रही थी। इसका मतलब गाड़ी में कोई ना कोई प्रॉब्लम तो ज़रूर थी। तो यहाँ पर हम इसको चेक करने जा रहे हैं। यहाँ पर हमने इसका choke wire जो है वो खुलवाया था, तो choke wire टूटा हुआ निकला, यानी कार्बोरेटर से जो choke wire जुड़ा रहता है उसकी जो वायर थी वो ही टूटी हुई थी। इससे ब-, इस, इसी वजह से बाइक जो है चोक नहीं ले पा रही थी, और चोक नहीं ले पा रही थी उसके कारण बाइक के जो कार्बोरेटर है उसमें ज़्यादा पेट्रोल जा ही नहीं पा रहा था। इससे बाइक की स्टार्ट होने में थोड़ी प्रॉब्लम आ रही थी। नॉर्मली जो ठंडी के दिन होते हैं उसमें इंजन जो है वो ठंडा हो जाता है, तो उसको स्टार्ट करने के लिए आपको चोक लेना पड़ता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं पुराना choke wire सामने चोक लेना पड़ता है, जिससे कि बाइक के कार्बोरेटर में थोड़ा सा पेट्रोल ज़्यादा जाए, और ज़्यादा पेट्रोल जब जाता है तो वो इंजन इग्निशन करने में आसानी हो जाती है, इंजन को इग्निशन करने में आसानी हो जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं शाइन का जो है ये चोक है। तो अब इस choke wire को बदल दिया गया है और इस choke wire को बदलने से चोक एकदम सही तरीके से काम करेगा, जिससे कि पेट्रोल का मिक्सचर थोड़ा सा ज़्यादा जाएगा और बाइक के स्टार्ट होने में प्रॉब्लम नहीं होगी। नॉर्मली जब बाइक स्टार्ट नहीं होती तो दो प्रॉब्लम हो सकती हैं, एक तो ये जो चोक वाली प्रॉब्लम आप आपने देखी, या फिर कार्बोरेटर में आपके कचरा भी हो सकता है, तो कार्बोरेटर की क्लीनिंग भी बहुत मैंडेटरी हो जाती है। उसके बाद जो है बैटरी जो रहती है बाइक में वो भी कभी डिस्चार्ज हो, हो, हो जाती है, तो उस वजह से भी प्रॉब्लम आ सकती है कि बैटरी अगर डिस्चार्ज है तो बाइक सेल्फ नहीं लेगी, सेल्फ नहीं लेगी तो फिर आपको किक से स्टार्ट करना पड़ेगा। तो अगर आपकी बाइक में ये प्रॉब्लम आ रही है कि बाइक स्टार्ट नहीं हो रही है या फिर आपको सेल्फ लेने में कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो इन तीन चीज़ों को आप सबसे पहले किसी भी लोकल मैकेनिक के पास जाके दिखा सकते हैं। और अगर वो बोले कि इसमें से कोई पार्ट चेंज होना है तो आप डेफिनेटली उस पार्ट को चेंज करवा लीजिए। बाकी यहाँ पर जो कार्बोरेटर है वो मेन पार्ट रहता है बाइक का, इसको चेंज करने की ज़रूरत नहीं रहती है। लगभग अगर आपकी बाइक को आठ से दस साल हो गए हैं तो आप ज़रूर इसमें कार्बोरेटर को चेंज करवा सकते हैं, क्योंकि उसमें डस्ट काफ़ी डिपॉजिट हो जाती है। और अगर आप चाहें तो क्लीनिंग तो आप इसको हर सर्विस में करवा ही सकते हैं अगर आपके स्टार्टिंग में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो। और अगर स्टार्टिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप इसको क्लीन ना करवाएं, वो ज़्यादा बेटर है। उसकी ट्यूनिंग होती है कार्बोरेटर की, ये आप सामने देख सकते हैं कार्बोरेटर है honda shine का। कार्बोरेटर की ट्यूनिंग करना काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट काम रहता है। नॉर्मली कार्बोरेटर की अगर आपकी बाइक में ट्यूनिंग होनी है तो ये आप जाके शोरूम से ही करवाएं। वहाँ पर उनके पास स्पेसिफिक इंस्ट्रूमेंट रहते हैं जो कि इस कार्बोरेटर में लगा के वो लोग इसको ट्यून करते हैं। लोकल मैकेनिक इसको अगर आ, आ, सही करने जाएंगे तो वो कुछ का कुछ और कर देते हैं। उनके पास एक्चुअल जो इंस्ट्रूमेंट रहते नहीं है, वो अंदाजे पे काम करते हैं। तो नॉर्मली अगर इसकी ट्यूनिंग होनी है कार्बोरेटर की तो आप डेफिनेटली सर्विस सेंटर ही जाएं, जो कंपनी का ऑथराइज सर्विस सेंटर रहता है वहाँ पर। और बाकी जो छोटे मोटे काम है जैसे कि choke wire को इसमें कसना वापस, तो वो सब चीज़ें आप लोकल मैकेनिक से करवा सकते हैं। इसमें ज़्यादा इतना कुछ रॉकेट साइंस वाला कुछ नहीं रहता है। नॉर्मली कोई भी लोकल मैकेनिक ये कर सकता है। बाकी अब ये देखिए, इसमें कार्बोरेटर को वापस से जो है कि कसा जा रहा है और यहाँ पर देख सकते हैं कस कसा जा चुका है कार्बोरेटर। अभी इसकी थोड़ा बहुत इसको सेटिंग करेंगे और choke wire अच्छे से काम करे वो ये कंफर्म करेंगे। तो ओवरऑल honda shine मैं काफ़ी साल से यूज़ कर रहा हूँ, लगभग मुझे पाँच से छः साल हो गए हैं और एक काफ़ी अच्छी सक्सेसफुल बाइक है। एवरेज अच्छा देती है, सर्विस अच्छी देती है। और आ, मैंने इसमें अभी ही रिसेंटली एक full synthetic engine oil use करा है तो उसका रिस्पांस भी काफ़ी अच्छा आया है। अगर आपको honda shine से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट्स में लिख सकते हैं और साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दी गई हैं वो भी आप देख सकते हैं। ओवरऑल काफ़ी अच्छी बाइक है, 125 सीसी इंजन में ये आती है और काफ़ी अच्छी सर्विस देती है। एवरेज जो मिडिल क्लास सेक्टर बोले उसके लिए ये गाड़ी एकदम परफेक्ट है। यहाँ पर हमने जो है गाड़ी की choke wire को बदल दिया है। अब इसका टैंक लाया जा रहा है, इसको हम अब बाइक पे कसने जा रहे हैं। देखिए अब टैंक को बाइक पे रखा गया है और इसे वापस कस दिया जाएगा। तो यहाँ पर मैं बताऊँ, मैंने अपनी बाइक में थोड़े बहुत चेंजेस भी करवाए हैं, थोड़ा मॉडिफिकेशन भी करवाया है। जैसे कि इसके फ्रंट जो लाइट थी वो हेलोजन थी, उसको मैंने चेंज करवा के एलईडी लाइट में चेंज करवा दिया है। उस वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा आई बटन में, आप में आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा।
वीडियो के टॉप राइट।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं honda shine में choke wire कसा चुका है और इसका टैंक भी अब कसा रहा है। बस एक चीज़ बाकी रह गई है जो कि जो है कि सीट इसकी वापस कसाना बाकी रह गया है। ओवरऑल एक बहुत ही अच्छी लो सेगमेंट बाइक है। अब तो इसके काफ़ी कंपटीशन आ गए हैं। एक टी वी एस रेडर है जो honda shine को कंपटीशन दे रही है। यहाँ पर आप चोक देख सकते हैं, अभी ये अच्छे से वर्क कर रहा है।
चोक को वर्किंग करता हुआ देख सकते हैं। देखिए जब चोक को प्रेस किया जाता है तो ये जो डिस्क है ये मूवमेंट करती है। यहाँ पर अब हम इस बाइक का स्पार्क प्लग ओपन करने जा रहे हैं। स्पार्क प्लग को यहाँ पर चेक किया जाएगा कि वो सही कंडीशन में वर्किंग दे रहा है या फिर नहीं दे रहा है। तो मैं बता दूं, स्पार्क प्लग का वर्क होता है कि इंजन में स्पार्क प्रोवाइड करना, जिससे कि फ्यूल और एयर का मिक्सचर, जिसको चार्ज बोला जाता है, वो अच्छे से बर्न हो सके इंजन में और इंजन पावर जनरेट कर सके। तो यहाँ पर हमने स्पार्क प्लग को ओपन कर लिया है। तो स्पार्क प्लग आपको साल में लगभग एक बार चेंज करवा ही लेना चाहिए, इतनी ही इसकी लाइफ रहती है। और बाकी इस पर कार्बन डिपॉजिट्स जो हो जाते हैं उसको आप हर सर्विस में साफ़ करवाते रहें। कार्बन डिपॉजिट साफ़ करवाने से जो स्पार्क क्वालिटी रहती है वो काफ़ी बेटर रहती है और गाड़ी में जो है कंबशन अच्छे से होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्पार्क प्लग की कंडीशन जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छी नहीं है। इसका जो टॉप है उस पर कार्बन डिपॉजिट है और वो काफ़ी ब्लैक हो रखा है। तो यहाँ पर अभी हम इस स्पार्क प्लग को चेंज नहीं करवा रहे हैं, इसको हमने साफ़ करवा के वापस से गाड़ी में कसवा दिया है। तो ये था honda shine का एक वीडियो। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.